नमस्कार, हेलो, वेलकम. बिज बस देख रहे हैं आप, आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। आज हम बात करेंगे कोरोना से आई आर्थिक तबाही की। आपको बताएंगे कैसे कोरोना भारत की सुस्त अर्थव्यवस्था को मंदी की तरफ ले जा रहा है, कैसे कोरोना की वजह से हजारों लोगों की नौकरियों पर संकट आ सकता है। कोरोना वायरस का असर भारत समेत दुनिया की 15 बड़ी अर्थव्यवस्थाओं को अपनी चपेट में ले चुका है। इसके खतरे को देखते हुए महज दो महीनों में ही रेटिंग एजेंसी मूडीज ने ग्लोबल इकोनॉमी की विकास दर के अनुमान में भारी कटौती की है। दरअसल कोरोना के दुनिया भर में किस तरह से कोहराम मचा है ये किसी से अब अनजाना नहीं है। तेजी से फैलती ये महामारी लगातार लोगों को अपनी चपेट में ले रही है। हालत यह है कि बाजार-मॉल्स खाली हो गए हैं, लोगों ने अपने जरूरी और गैर जरूरी यात्राएं रोक दी हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट के सभी साधन में लोग या तो नहीं जा रहे हैं या मास्क लगाकर यात्रा करने की कोशिश कर रहे हैं। ट्विटर, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, पेटीएम समेत कितनी ही कंपनियों ने घर से काम करने की छूट अपने कर्मचारियों को दी है। चीन से शुरू हुए इस वायरस का असर दुनिया में करीब 100 देशों में देखा गया है, लेकिन दुनिया की जिन 15 दिग्गज अर्थव्यवस्थाओं में इसका सबसे ज्यादा असर होने की आशंका है उनमें भारत भी शामिल है। इसका दावा खुद संयुक्त राष्ट्र की conference on trade and development यानी यूएनसीटीएडी ने किया है। कोरोना की वजह से भारत की अर्थव्यवस्था को करीब चौंतीस दशमलव आठ करोड़ डॉलर तक का नुकसान उठाना पड़ सकता है। यूरोप के आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी ओईसीडी ने भी 2020-21 में भारत की अर्थव्यवस्था की विकास दर का अनुमान एक दशमलव एक फीसदी घटा दिया है। ओईसीडी ने पहले अनुमान लगाया था कि भारत की अर्थव्यवस्था की विकास दर छह दशमलव दो फीसदी रहेगी, लेकिन अब इसे कम करके पांच दशमलव एक फीसदी कर दिया गया है। कोरोना की वजह से सिर्फ भारत की आर्थिक ग्रोथ की रफ्तार सुस्त नहीं होगी, बल्कि इससे ग्लोबल अर्थव्यवस्था पर भी बुरा असर पड़ेगा। मूडीज के ताजा आंकड़ों के मुताबिक 2020 में वैश्विक अर्थव्यवस्था एक दशमलव नौ फीसदी की दर से विकास करेगी। इसके पहले जनवरी में मूडीज ने दुनिया की विकास दर दो दशमलव छह फीसदी की रफ्तार से बढ़ने का अनुमान लगाया था। जवाहरात और ज्वेलरी उद्योग को भी अपनी चीन और हांगकांग जैसे मार्केट्स में ठप होने से सवा अरब डॉलर के नुकसान की आशंका है। इसके अलावा कितने बड़े सेक्टर्स हैं जिनमें गिरावट का माहौल है, जिस तरह से जनवरी में आईआईपी में दो परसेंट का उछाल आया था और पीएमआई ने जनवरी फरवरी में economy के हालात सुधरने के संकेत दिए थे, उन पर कोरोना ने पानी फेर दिया है। ऑटो सेक्टर में उत्पादन चीन से कच्चा माल न आने के चलते थमने की आशंका है। ऑटो सेक्टर को एक अप्रैल से बी एस सिक्स पर शिफ्ट होना था, जिसके लिए पार्ट्स चीन से आते हैं। भारत का ऑटोमोबाइल सेक्टर अपने कुल पार्ट्स का सत्ताईस फीसदी चीन से आयात करता है। अब इसमें रुकावट आने और मंदी के बीच इस साल वाहनों की डिमांड में आठ दशमलव तीन फीसदी की गिरावट की आशंका है। इसके साथ ही रियल एस्टेट सेक्टर के लिए भी कोरोना बुरी खबर लेकर आया है। मॉल्स, दुकानें, मूवीज बंद होने से रियल एस्टेट की लीजिंग मॉडल को सीधे चोट पहुंच रही है। लोगों के घरों से ना निकलने की वजह से पहले ही मंदी से परेशान रियल एस्टेट को बड़ा नुकसान होने की आशंका है। यानी तीसरी तिमाही में economy में जो थोड़ा सा सुधार आया था उस पर कोरोना ने पानी फेर दिया है। जिस तरह से सभी सेक्टर्स में गिरावट का आलम है, इससे economy को रिकवर करने में कड़ी मशक्कत करनी पड़ सकती है, बल्कि भारत की सुस्त अर्थव्यवस्था मंदी की जद में आ सकती है। ये कहना गलत नहीं होगा कि आने वाला वक्त अर्थव्यवस्था के लिहाज से अच्छा नहीं है।